Class 10th math vvi objective question. देखिए मैं आपको ट्रिगोमेट्री से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ क्लास 10th के लिए vvi। देख सकते हैं nine sec square A minus nine tan square A है आपका। तो इसमें क्या है कि पहले क्वेश्चन में हम अगर नाइन कॉमन कर लेते हैं नाइन, तो आपका हो जाएगा ये sec square A minus tan square A, तो नाइन हो गया और इतना इक्वल टू फार्मूला वन होता है इंटू वन, यानी कि नाइन आंसर हो जाएगा। आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कोसेक नब्बे माइनस ए, तो कोसेक नब्बे माइनस ए फार्मूला होता है कोसेक नब्बे minus A sec A, answer हो जाएगा B number. Two sine square A minus one, तो लिख सकते हैं इसको साइन स्क्वायर ए बराबर माइनस ए का तो इधर आके प्लस हो जाएगा और दो गुणा में है तो बाटा में हो जाएगा, तो साइन ए स्क्वायर है तो स्क्वायर अगर हटा देंगे तो इधर आके रूट हो जाएगा, तो वन बाई रूट दो हो जाएगा। वन बाई रूट दो साइन पैंतालीस डिग्री के मान होता है, तो साइन पैंतालीस आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा साइन स्क्वायर पैंतालीस और कॉस स्क्वायर पैंतालीस, तो साइन स्क्वायर पैंतालीस के मान one by root two square करेंगे इसका, और इसका भी वन बाई रूट टू ही होता है, स्क्वायर करेंगे, दोनों बराबर कट जाएगा ये, तो इसका आंसर आ जाएगा आपका जीरो, आंसर हो जाएगा बी नंबर। यहाँ आप मत देखिए ये गल, गलत है, बी नंबर आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है थीटा का मान साठ डिग्री है तो sine theta plus cos theta का मान क्या होगा। तो साइन थीटा के थीटा की जगह रखेंगे मान, तो साइन साठ डिग्री और प्लस कॉस साठ डिग्री, तो इसका मान होता है रूट थ्री बटा दो और प्लस इसका मान होता है आपका एक बटा दो। एलसीएम ले लेंगे तो रूट थ्री प्लस वन बटा दो, यानी कि ए नंबर आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सेक थीटा बराबर पच्चीस बटा सात, तो सेक थीटा बराबर फार्मूला होता है सेक थीटा बराबर बी बटा एच, तो बी का मान पच्चीस और एच का मान सात हो जाएगा, नहीं एच बटा बी, बी होता है आपका एच बटा बी, सॉरी एच बटा बी, तो एच का मान आपका पच्चीस हो जाएगा, ठीक है, और बी का मान आपका सात हो जाएगा। तो एच का मान पच्चीस और बी के मान सात, तो टेन थीटा निकालना है, तो टेन थीटा में पी की ज़रूरत है, पी का हम निकालेंगे, पी का फार्मूला होता है एच स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर, पच्चीस का स्क्वायर माइनस सात का स्क्वायर यानी तो हो जाएगा चौबीस का स्क्वायर, तो चौबीस आ जाएगा, तो टेन थीटा बराबर हो जाएगा चौबीस बटा सात, आंसर हो जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका टू साइन टू थीटा, तो इसको लिख सकते हैं साइन टू थीटा बराबर रूट थ्री या बाटा दो, दो गुणा में है तो बाटा में हो जाएगा, तो साइन टू थीटा बराबर रूट थ्री बटा दो साठ डिग्री का मान है, तो साइन साठ डिग्री, तो टू थीटा बराबर साठ डिग्री, तो थीटा बराबर तीस डिग्री, क्योंकि दो आके बाटा में हो जाएगा तो तीस डिग्री आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे कॉस थीटा गुणा में है, इधर आ जा सकता है ये साइन थीटा और बाटा कॉस थीटा हो जाएगा बराबर रूट टू, ये आपका जो है साइन बटा कॉस टेन थीटा हो जाएगा, टेन थीटा बराबर रूट दो, और नीचे एक छिपा हुआ है तो पी बटा बी एच निकाल लेंगे हम यहाँ पे, एच निकाल कर और तब हम जो है सेक थीटा के मान रख देंगे तो रूट थ्री हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए नौ नंबर क्या है। देखिए साइन बटा कॉस हो और जोड़ने पे नब्बे डिग्री होता हो तो उसका आंसर एक होता है, आंसर हो जाएगा C number. Cot square theta बराबर कॉट स्क्वायर थीटा बराबर cosec square theta minus one, ये फार्मूला होता है, आंसर हो जाएगा ए नंबर। अब देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है आपका one plus cot square theta, तो one plus cot square theta formula हो जाएगा आपका कोसेक स्क्वायर थीटा, और one plus tan square theta formula हो जाएगा sec square theta, sec square theta ऊपर जाएगा तो हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, नीचे ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, तो कॉस बटा साइन जो है कॉट थीटा होता है, स्क्वायर होता है स्क्वायर, तो सी नंबर आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कॉट थीटा बराबर तो पंद्रह गुणा में है तो आके इधर बाटा में हो जाएगा पंद्रह आपका, तो कॉट थीटा बराबर इतना हो जाएगा, तो बी बटा पी, तो हम पहले एच निकाल लेंगे, एच निकाल लेंगे तो सत्रह हो जाएगा, तो साइन ए बराबर तो पी बटा बी यानी पंद्रह बटा सत्रह, तो आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर। अब क्वेश्चन है देखिए तेरह नंबर, तो तेरह नंबर क्वेश्चन है साइन बटा कॉस है जोड़ने पे नब्बे डिग्री, क्या आंसर होगा जी, एक होगा। तो साइन थीटा बराबर कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा आपका साइन थीटा और बटा कॉस थीटा बराबर वन, कॉस नीचे आ गया तो ये हो जाएगा आपका टेन थीटा बराबर वन, तो टेन पैंतालीस डिग्री का मान होता है तो थीटा इक्वल टू पैंतालीस, आंसर हो जाएगा सी नंबर। दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या है, कॉस एक दो तीन नब्बे तक है, तो आप जानते हैं कि कॉस जो है नब्बे का मान जीरो होता है, तो जब सब में गुणा कर दीजिएगा तो क्या आंसर बन जाएगा जीरो, और कॉट नब्बे माइनस थीटा क्या होता है टेन थीटा, तो ये आंसर हो गया आपका।
सत्रह नंबर देखिए, पाँच कॉस थीटा, ये गुणा में है तो आके बटा में हो जाएगा पाँच, ठीक है। तो टेन थी, थ्री टेन थीटा के मान निकालना है तो थ्री और टेन थीटा के मान हो जाएगा, निकालेंगे इसका हम पी का मान तो चार आ जाएगा और ये तीन, तो तीन से तीन कट के चार आंसर, यानी कि सी नंबर आंसर हो जाएगा। Sine square theta plus cos square theta वाला फार्मूला वन होता है तो ए नंबर आंसर हो जाएगा। कॉस नब्बे माइनस ए साइन ए होता है, आंसर बी नंबर हो जाएगा। Tan square theta minus sec square theta, ये फार्मूला जो है उल्टा है, sec square theta minus tan square, तो कॉमन कर लेंगे तो माइनस एक आंसर। तो इस वीडियो में आपको हम बीस गो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ट्रिगोमेट्री से बताए हैं। नेक्स्ट वीडियो में और हम आपको क्वेश्चन बताएंगे बीस, जो कि देख सकते हैं vvi question trigonometry chapter से। इसके बाद अगले वीडियो में आपको हम सांख्यिकी चैप्टर से बता देंगे, माने चैप्टर वाइज आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम बताएंगे, जिससे आपका पूर्ण रूप से तैयारी हो जाएगा कंप्लीट।